Good morning friends, welcome to the channel Banking Bandhu. लेकर आए हैं Union Bank ऑफ इंडिया के रेट ऑफ इंटरेस्ट। जी हां दोस्तों, जितने भी लोन प्रोडक्ट्स हैं Union Bank ऑफ इंडिया के, उसके लेटेस्ट जुलाई 2021 के रेट ऑफ इंटरेस्ट लेकर आए हैं हम इस वीडियो में। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी अच्छी वीडियोस आपसे मिस ना हो। हम ऐसी वीडियोस रोज अपने चैनल पर कवर करते हैं जिसमें बैंकिंग, फाइनेंस, इंश्योरेंस, इन्वेस्टमेंट, सारी ऐसी वीडियोस जो आपको आर्थिक फायदा देंगी, फाइनेंशियल डिसीजन लेने में मदद करेंगी और बैंक्स की जितनी भी न्यूज है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है, सबसे अप टू डेट रखेंगी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आज जैसे कि हमने आपको बताया, हम डिस्कस करेंगे आपके साथ Union Bank ऑफ इंडिया। अगर आपका आंध्रा बैंक या कॉर्पोरेशन बैंक में भी अकाउंट था तो आपको पता होगा कि अब वो सब मर्ज होके Union Bank ऑफ इंडिया कहलाता है। तो इस वीडियो को आंध्रा बैंक और कॉर्पोरेशन बैंक वाले अकाउंट होल्डर्स भी देख सकते हैं अपने रेट ऑफ इंटरेस्ट लोन्स के लिए जानने के लिए। लेटेस्ट 2021 जुलाई में क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहे हैं डिस्कस करेंगे। दोस्तों, बैंक जब भी आपको लोन देता है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट किस चीज पे डिपेंड करता है? डिपेंड करता है कि लोन जो है वो आरबीआई से उसको किस रेट पे मिला है। जब बैंक आपको पैसा देता है तो बैंक पैसा कहां से लेके आता है? बैंक आरबीआई से पैसा लेता है और आरबीआई कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करता है बैंकों को। तो Union Bank ऑफ इंडिया के केस में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है रिटेल लेंडिंग स्कीम्स के लिए, ईबीएलआर उसे कहते हैं, 6.8% है। 6.8% का मतलब यह है कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, आरबीआई है, वो Union Bank ऑफ इंडिया को जो पैसा देगा वो 6.8% पे देगा। यानी Union Bank अपने जो आगे कस्टमर्स को देगा वो 6.8% से कम नहीं दे सकता, कम से कम 6.8% पे लोन दिया जाएगा। तो मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है, जो बैंक आपको ऑफर करेगा वो 6.8 है, बेंचमार्क रेट, यानी इससे नीचे आपको लोन नहीं मिलेगा। 6.8% मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट है। दोस्तों, कुछ ऐसे लोन प्रोडक्ट्स हैं जून 2021 के कंपैरिजन में जो जुलाई 2021 में सस्ते कर दिए बैंक ने, यानी उन पे रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो गया है। तो आगे वीडियो जरूर देखें, पूरी वीडियो देखें जानने के लिए कि कौन से ऐसे लोन प्रोडक्ट्स हैं जिन पे इंटरेस्ट रेट बैंक ने गिरा दिया है। लेकिन काफी सारे ऐसे कंसेशंस थे जो बैंक आपको दे रहा था जो अब जुलाई में नहीं दे रहा, जैसे प्रोसेसिंग चार्जेस वगैरह होते हैं और भी कई तरह के लोन चार्जेस होते हैं जो बैंक ने माफ किए हुए थे जून तक, लेकिन अब जुलाई में वो फिर से चालू हो गए हैं चार्जेस लेना, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो गए हैं। तो वीडियो को आगे देखें जानने के लिए। दोस्तों, इस वीडियो को देखें और ध्यान से सुने, क्योंकि काफी सारी ऐसी बातें हैं लोन के बारे में, बैंक के बारे में, जो हमने आपको बोल के समझाई है, स्क्रीन पे नहीं है। तो ध्यान से इस वीडियो को जरूर सुनिएगा।
पहले हम डिस्कस करते हैं personal loan, Union Bank of India का personal loan. अगर आपको दोस्तों personal loan लेना है तो बैंक आपसे कभी भी ये नहीं पूछेगी कि आपको किस काम के लिए चाहिए ये लोन। Personal loan का मतलब है आपको किसी पर्सनल नीड के लिए चाहिए। बच्चों की शादी करनी है आपने, कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गई है आपके घर में, कोई शादी ब्याह है, इन सब चीजों के लिए आप personal loan ले सकते हैं। किसी इलीगल काम के लिए जो कि बोनाफाइड नहीं है, इलीगल है, उस काम के लिए इस पैसे को आप यूज नहीं कर सकते। अगर आपने Union Bank ऑफ इंडिया से personal loan लेना है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो आठ नब्बे से शुरुआत है, 8.90 से 13% के बीच आपको personal loan मिल जाएगा। ये रेंज हमने आपको इसलिए बताई है दोस्तों क्योंकि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हाईली डिपेंड करता है आपके सिबिल स्कोर पे। जितना अच्छा आपका सिबिल स्कोर होगा, जितना अच्छा आपका क्रेडिट स्कोर होगा, उतना ही रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके लिए कम होगा। तो कोशिश कीजिए कि आपकी सिबिल हिस्ट्री जो है, क्रेडिट हिस्ट्री, वो बहुत हेल्दी हो, स्ट्रांग हो, जिससे कहीं भी कभी भी आप किसी भी बैंक में लोन ले तो आपको minimum rate of interest offer करे बैंक। नेक्स्ट देखते हैं Union Miles. Union Miles Union Bank of India का car loan है। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं car loan जो बैंक ऑफर करता है सरकारी एम्प्लॉयज के लिए। गव-, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके लिए क्या है। अगर आपने नई गाड़ी लेनी है दोस्तों, न्यू फोर व्हीलर अगर आपने लेनी है तो न्यू फोर व्हीलर के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सात पंद्रह, सेवन पॉइंट वन फाइव है। कब? जब आपका सिबिल स्कोर 700 या 700 से ऊपर है। अगर आपका सिबिल स्कोर 700 के नीचे है तो 7.25%। अगर नया टू व्हीलर आपने लेना है, एक्टिवा, स्कूटी, अगर बाइक लेनी है तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ चालीस का, अगर सिबिल स्कोर 700 से अच्छा है, 700 से कम है तो 8.5%। अगर पुराना फोर व्हीलर लेना है, जी हाँ दोस्तों, Union Bank of India second hand car के लिए, ओल्ड फोर व्हीलर के लिए भी लोन देगा आपको आठ नब्बे का rate of interest 700 plus CIBIL वालों के लिए, और सिबिल स्कोर अगर 700 से बिलो है तो 9%। दोस्तों ये जो हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके साथ डिस्कस किए हैं वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए हैं। नेक्स्ट स्क्रीन पे हम यहाँ देखते हैं जनरल पब्लिक के लिए। अगर आप जनरल पब्लिक को बिलोंग करते हैं, नई कार आपने लेनी है, 7.4%, अगर आपका सिबिल स्कोर 700 अबव है, बिलो 700 के लिए 7.5%, टू व्हीलर के लिए 9.90 और सिबिल स्कोर अगर 700 से नीचे है तो 10%। ओल्ड फोर व्हीलर, दोस्तों जनरल पब्लिक के लिए ओल्ड फोर व्हीलर के लिए एक कंडीशन है कि जो आप पुरानी फोर व्हीलर, पुरानी कार ले रहे हैं वो 3 साल से पुरानी नहीं होनी चाहिए। अगर आपका सिबिल स्कोर 700 या 700 से अच्छा है तो 10.40, 10.40 का रेट ऑफ इंटरेस्ट, और बिलो 700 है, 700 से नीचे है तो 10.5%। ये है जनरल पब्लिक के लिए car loan के लिए। नेक्स्ट है Union Bank का Home Loan. दोस्तों Home Loan के केस में अगर आप फीमेल हैं और सैलरीड हैं, आपको कुछ ना कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट में बैंक फायदा देगा। अगर आप फीमेल हैं प्लस अगर आप सैलरीड हैं तो आपको फायदा मिलेगा। Union Bank का Home Loan है 680 से 740 के आपको बीच में मिल जाएगा, 6.80% से 7.40%। Again it will depend on CIBIL score. CIBIL score पे सारे जितने भी लोन है किसी भी बैंक में आप जाएंगे सिबिल स्कोर आपका जरूर चेक किया जाता है और यह भी देखा जाएगा कि आपको कितने टाइम के लिए Home Loan चाहिए, Home Loan का अमाउंट कितना चाहिए आपको। यूनियन स्मार्ट सेव, ये स्मार्ट सेव क्या है? स्मार्ट सेव यानी एक कोई एडिशनल फैसिलिटी है, यानी ओडी फैसिलिटी आपको इसमें दी जा रही है। ये नॉर्मल Home Loan ही है लेकिन ओडी फैसिलिटी के साथ, यानी ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। जितना लोन का पैसा आप यूज करेंगे सिर्फ उतने ही पैसे पे आपको इंटरेस्ट पे करना होगा। इसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 7.05% से लेके 7.65% पे होता है। यह भी सिबिल स्कोर पे डिपेंड करता है। इसमें एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी आपको क्या मिलती है? ओडी फैसिलिटी, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। फिर बात करते हैं Union Bank ऑफ इंडिया का कमर्शियल रियल एस्टेट। दोस्तों अगर आप एक Home Loan या दो Home Loan लेते हैं आपको नॉर्मल रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेंगे, लेकिन जैसे ही आप तीसरे या चौथे घर के लिए Home Loan ले लेंगे तुरंत बैंक उसको कैटेगराइज कर देता है कमर्शियल रियल एस्टेट कैटेगरी में, यानी इस पे रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा ज्यादा होगा। ये देखिए हमने मेंशन किया है तीसरा या चौथा घर जब आप लोन पे अगर लेंगे, यानी आप फाइनेंशियली फिट हैं, कमर्शियल रियल एस्टेट कैटेगरी में आपको, अ, कैटेगराइज कर दिया जाएगा। इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा 7.85 से 8.40, सात पिचासी से 8.40 के बीच आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा। अब देखते हैं यूनियन मॉर्गेज प्लस या top up loan. Top up का मतलब ये होता है जो ऑलरेडी हमारे एग्जिस्टिंग Home Loan बोरोअर्स हैं उनको बैंक कुछ और पैसा ऑफर करता है पर्सनल नीड्स के लिए। तो अगर आपको टॉप अप चाहिए अपने Home Loan पे, आपका Home Loan चल रहा हो, आपको उस पर टॉप अप चाहिए हो, तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको लगेगा वो 1% ज्यादा होगा। जो आपका Home Loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है उससे आपको 1% ज्यादा मिलेगा। 0.10% की आपको और एक्स्ट्रा, अ, लगेगा अगर आपका सिबिल स्कोर जो है वो 700 से नीचे है। तो टोटल अगर आपका 700 से नीचे है तो 1.1% लगेगा, अगर 700 से अच्छा है तो 1% above already running housing loan. Union gold loan, गोल्ड लोन के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपने अगर आपके पास अपना गोल्ड है, आपको गोल्ड लेके बैंक के पास जाना है, बैंक उसका वैल्यूएशन कराएगा कि कितना प्योर है आपका गोल्ड और उसके बेसिस पे आपको पैसा दे देगा। दोस्तों सबसे आसान लोन होता है गोल्ड लोन, आपने कुछ नहीं करना, बस सोना लेके जाना है, within two to three hours ये पैसा आपको क्रेडिट हो जाता है। सात पैंतालीस के रेट ऑफ इंटरेस्ट से शुरुआत है। अगेन ये डिपेंड करता है आपके गोल्ड की प्योरिटी पे, कितना अमाउंट आपको चाहिए और कितने टाइम के लिए चाहिए। सात पैंतालीस से रेट ऑफ इंटरेस्ट इसका शुरू होगा। फिर है, अ, मॉर्टगेज लोन या फिर loan against property. Loan against property का मतलब ये है आप अपनी प्रॉपर्टी बैंक के पास गिरवी रखेंगे, उस प्रॉपर्टी के अगेंस्ट बैंक आपको लोन देगा। ये देखिए दोस्तों, इसकी तीन कैटेगरीज हैं। पहली है अगर आपकी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, उसमें आप खुद रह रहे हैं या आपने किराए पे दी हुई है, तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा 9.8% या फिर 9.9% डिपेंडिंग आपका सिबिल स्कोर 700 से अच्छा है या 700 के नीचे है। फिर है नॉन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है लेकिन सेल्फ ऑक्यूपाइड है, अगर ऐसी आपकी प्रॉपर्टी है तो 10.3% और 10.4% depending on the CIBIL score again. Next है non residential property which are not self occupied. Non residential है जैसे स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल वहां पे खुला हुआ है, तो क्या होगा दस पचपन या दस पैंसठ, ten point five five, ten point six five depending on the CIBIL score. आपने अपनी प्रॉपर्टी बैंक के पास गिरवी रखनी है, बैंक उसके अगेंस्ट आपको लोन दे देगा। Education loan, Union Bank education loan six eight छह अस्सी, छह, सिक्स पॉइंट एट जीरो से स्टार्टिंग है, ten point zero five percent तक। डिपेंड करता है आप कैसे पढ़ाई करना चाहते हैं, इंडिया में रह के, बाहर जाके, किसी प्रीमियर इंस्टीट्यूट जैसे आई आई टीज हैं, आई आई एम्स, एम्स, ऐसे अच्छे कॉलेजेस से आपने पढ़ाई करनी है, डिस्टेंस लर्निंग कोर्स करना है, इन सब चीजों पे आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट डिपेंड करेगा। छह अस्सी से शुरुआत है, ten point zero five percent तक। अलग अलग प्रोडक्ट हैं education loan के अंदर जिसमें आपके ये रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो वेरी करेंगे। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, दोस्तों प्रधानमंत्री मुद्रा योजना एक सरकारी स्कीम है जो कि सरकार ने आपके बिजनेस शुरू करने के लिए या बिजनेस की एक्टिविटीज को आगे ले जाने के लिए लॉन्च किया है। आपको ये तीन तरह का मिलता है, शिशु, तरुण और किशोर। जो शिशु लोन है वो पचास हजार तक मिलेगा, जो तरुण है वो पचास हजार से पांच लाख और किशोर जो है वो पांच लाख से दस लाख आपको मिल जाएगा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। दोस्तों गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए Union Bank हमेशा स्पेशल स्कीम्स लेके आता है। हम देखते हैं अगर आप सरकारी एम्प्लॉय हैं, चाहे स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट में, Home loan में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सेम ही रहेगा दोस्तों, क्योंकि Home Loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट सरकार डिसाइड करती है, जो ऑलरेडी बहुत कम होते हैं। आगे देखते हैं union mortgage loan. Mortgage loan यानी जैसे आपको बताया, आपने अपनी प्रॉपर्टी बैंक के पास जाके गिरवी रखनी है, बैंक उसके अगेंस्ट आपको लोन दे देगा। अगर आप सरकारी एम्प्लॉय हैं तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो इस तरह से है। रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी अगर आपकी है तो आठ चालीस या आठ पचास सिबिल स्कोर के बेसिस पे। नॉन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है दस तीस, दस चालीस, अगेन सिबिल स्कोर के बेसिस पे। नॉन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है जैसे कोई मल्टी स्टोरी वहां पे मॉल बना हुआ है या फिर हॉस्पिटल है, स्कूल कॉलेज ये सब है, तो दस पचपन और दस पैंसठ depending on CIBIL score. Union Miles यानी car loan या व्हीकल लोन फोर व्हीलर के लिए सात पंद्रह और सात पच्चीस depending on CIBIL score. New two wheeler अगर आपने लेना है तो आठ चालीस और आठ पचास। ओल्ड फोर व्हीलर पुरानी कार सेकेंड हैंड कार लेनी है तो आठ नब्बे और नौ परसेंट का rate of interest. Education loan में एक फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट है 8.90 परसेंट का, सिबिल स्कोर या फिर लोन अमाउंट पर डिपेंड नहीं करेगा 8.90 का। Personal loan, यूनियन पर्सनल, दो कैटेगरी हैं दोस्तों। पहली, जब आपका जो एम्प्लॉयर है यानी जहां पे आप काम करते हैं वो अंडरटेकिंग दे तो आठ नब्बे या नौ परसेंट का rate of interest CIBIL score के बेसिस पे आपको मिलेगा। दूसरी कैटेगरी है जब आपका एम्प्लॉयर कोई अंडरटेकिंग ना दे, उसे कोई मतलब नहीं है आपके लोन से, तो दस चालीस और दस पचास का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको बैंक ऑफर करेगी। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। बाकी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। दोस्तों हमारे कोविड 19 लोन पे भी हमने वीडियोस बनाए हैं, जो हर लोन, हर बैंक में लोन मिल रहा है कोविड के नाम पे, तो आप हमारे चैनल को जरूर विजिट कीजिए। वहां पे हमने कोविड की सारी वीडियोस कवर की हुई हैं। चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी वीडियोस आपसे मिस ना हो। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।